मैं हुश्रदा, मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर फिर एक बार स्वागर्द करती हूँ जैसा कि आपको पता है, मैं आपको हिंदी व्याकरण पढ़ाने लाली हूँ जिसमें हमने कल व्याकरण की परिभाशा बढ़ी थी और व्याकरण के अंश पढ़े थे आज हम उनिव व्याकरण के अंशों में से एक टॉपिक उठा कर डिटेल में पढ़ने वाले हैं उसका नाम है वर्ण विचार, जिसे हम वर्ण माला भी कहते हैं, क्या कहते हैं? वर्ण माला को हम इजी वे में पढ़ते हैं, उसकी परिभाशा देखते हैं परिभाशा की सबसे छोटी इकाई ध्वनी हैं, क्या है? ध्वनी हैं इस ध्वनी को ही हम वर्ण कहते हैं और इसी देखेंगे तो वर्णों के विवस्त समू को वर्णमाला कहते हैं मतलब जैसे यह पूरा लिखा हुआ है यह एकदम प्रॉपर लिखा हुआ इस टीश को क्या कहें गया वर्णमाला उके उसके बाद हम इसके parts देखेंगे, मतलब भेव देखेंगे भाशा के इन धोनियों वो उच्छारण की द्रस्टी से दो भागों में बाटा है कितने? दो भागों में पहला है स्वर, दुसरा है व्यंजन स्वर कितने प्रकार के होते है? स्वर होते हैं 11 प्रकार के और व्यंजन होते हैं 33 प्रकार के दोनों को मिलाएंगे तो कितने हो गए? 44, ओके? भाशा में 44 वर्णों को स्विकार किया गया है लेकिन देवनागने क्लिपी की अनूसार 52 वर्ड से हमारी वर्ण माला में वर्ण माला तो सबको पता होगी अर्से लेके गया तक इसमें 52 वर्ड होते हैं लेकिन भाशा में only 44 वर्णों को स्विकार किया गया और देवनागरी के हिसाब से देखेंगे तो 52 वर्ड को स्विकार किया गया है हम इसके बाद स्वर की परिभाशा देखेंगे हम इसे स्वर को टीटेल में पढ़ने वाले हैं जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी रुकावट से स्वतर्ज रूप से हो उसे हम स्वर कहते हैं मतलब किसी भी वर्णों को बोलते समय कोई रुकावट ना आए उसे हम क्या कहते है, स्वर कहते है, ओके, स्वर को भी तीन पार्ट में बाटा गया है, पहला है हस्व स्वर, दुसरा है दिर्द स्वर, और तीसरा है प्लूट स्वर, ओके, हम हस्वर को आप डिटेल में देखेंगे, जिन स्वरों का उच्छारन करते समय, कम समय लगता हो, मत में हमने कितनी फटाफट बोल दिया और यी ऊू रिशी आप भे बोल के देखिए उन स्वरों को क्या कहते हैं हास्यसवर जिन स्वरों को कम टाइम लगता है बोलने में उसे हम कहते हैं हास्यसवर उसके बाद हुन देखेंगे दिर्ग मतलब बड़ा यह तो सब को पता होगा दिर्ग मतलब बड़ा, जिन स्वरों का उचारन करते समय, हास्य स्वर से ज्यादा समय लगता हो, किस से हास्य स्वर से ज्यादा समय लगता हो, उसे हम क्या कहते हैं, दिर्ग स्वर, जैसे आ, ई, उ, ए, ए, ओ, उ, इन्हें बोलने में टाइम लगता है, आप भी बोलके देख यह क्या हो गए दिल्ग स्वर्ट हास्व मतलब छोटा और दिल्ग मतलब बड़ा ऐसे भी आप समझ सकते हैं प्यूत्स्वर्ट जे शब्दों का उच्चारन करते समय एक से ज्यादा मात्राओं प्रयोग किया जाता हो कहीं लिखाए एक से ज्यादा मात्राओं तो कहीं लिखाए तीन से ज्यादा मात्राओं दोनों से ही आप कुछ भी लण कर सकते हैं जिन शब्दों का उच्चारन करते समय एक से ज्यादा मात्राओं का प्रयोग किया जाता हो उसे हम क्या कहते है, प्लूज़व, क्या कहते है, प्लूज़व, उद्दारान ओम, ओम को बोलें टाइम लगता है न, हम कैसे बलते हैं, ओम, उसे कहते हैं, प्लूज़व, अब हम इसके बात देखेंगे, वेंजेंग, सुर्दों सबको समाज आ गया होगा, अब हम व्येंजन, जीनवार्णों का उच्चारण करते समय, स्वर्ण की सहाईता ली जाती हो, किसकी सहाईता ली जाती हो, स्वर्ण की, सहाईता ली जाती हो, उसे हम क्या कहते हैं, व्येंजन, व्येंजन को भी तीन पार्ट में बाटा गया है, मतलब व्येंजन के भी तीन बैदे, पहला स्पर्श वेंजन, दूसा अंथस्ति वेंजन और तिशा उश्म वेंजन क्या उश्म वेंजन? आप बोलोगे माम सयुक्त वेंजन क्यों नहीं वताया? वो इसमें नहीं आता, उसे हम बाद में डिस्कॉस करने वाले हैं, ठीके? हम अब इन तीनों वेंजनों को बिटेल में पढ़ेंगे पहला स्पर्श वेंजन, क्या है पहला? स्पर्श वेंजन, वर्णों का उच्छारण करते समयें, आपका जीव मुक के विबिन भागों का इस्तमाल किया जाता हूँ मतलग वर्ण बोलते समये, कुछ भी वर्ण बोलते समये, हमारी जीव, गला, दात, खोट इनका प्रयोग किया जाए उसे हम क्या कहते हैं? उनका इस्तमाल किया जाता हो जाँ, उसे हम कहते हैं स्पर्श वेंजन, ओके? इस पर्श रेंजिन कितने होते है टोटल होते है 25 कितने होते है 25 इन्हें हम वर्गों में देखते है को वर्ग में आता है को ख ग ग अड़ा क्या आता है को ख ग ग अड़ा इसे हम कहते है कंठे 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 क्या बोलते है कंठे जो गले से आवाज निकलती हो बोल के देखो, क, ख, ग, घ, अड, इसे हम बोलते हैं तो हमाई लिप्स चक्रार है या फिर टंग, अपनी जीब लग रही है कहीं, नहीं, डायरेक्ट गले से अवाज आ रही, इसलिए इसे बोलेंगे हम कंठे, फिर चवर्ग, च, छ, ज, ज, इयं, च, छ, ज, ज, इयं, इसे बोलेंगे तालव्य, तालव्य मतलब अपनी जीब है, वो अपने मुह में उपर के साइड टकराती है, च, छ, ज, ज, इयं, बोलते हैं, जब अपनी जीब उपर के साइड टकराती है, उसे हम क्या कहते हैं, तालव्य, और ट वर्ग में, त, ठ, ड, ड, अड, मतलब इसे कहते मतलब अपन जब ठ, ठ, ड, ध बोलते हैं जब अपनी जबान फोल्ड होगे अंदर की साइड टकराती है कहां टकराती है अंदर की साइड तो इसे हम क्या करेंगे मुगेंगे ओके उत्ता वर्ग में आता है त, ठ, द, ध, न मतलब हम यह वर्ट बोलेंगे तो हमारे डाट टकराएंगे इसलिए इसको बोलते है दंत क्या बोलेंगे दंत उके उसके बाद प वर्ग में आता है प, फ, ब, म, भ, म बोलेंगे तो हमारे होट्स टकराते हैं इसलिए हम इसे क्या बोलेंगे ओस्ट उचारंगे प्रयतन पर कुछ भागों में बाटा गया है मतलब यह जो हमने पढ़ा है अभी स्पर्स वेंजन इसे भी उचारंगे प्रयतन पर कुछ भागों में बाटा गया उसे भी हम डिटेल में पढ़ेंगे तो आईए देखते ह पहला है स्वर्तंत्रिग में श्वास का कपन इसमें दो पार्ट से अगोश है एक सभोश और भोश सभोश को ही क्या कहते है गोश कहते है इसको confuse मत होना बिलोगी पहला है अगोश अगोश को हम डिटेल में देखते हैं जीन ध्वनी को उच्चारन करने में जीन ध्वनी को उच्चारन करने में स्वर्तंत्रिय क्रिया में जो कपन होता है वो नहीं होता है क्या होता है जो स्वर्तंत्रिय क्रिया है जिसमें जो कपन होता है वो नहीं होता है उसे हम क्या कहेंगे अगोश जैसे कख, चछ, टठ, टठ, पः और फख इसे हम continue बोलते तो बीच में कुछ प्रॉब्लम आती है जैसे कख बोलने में कुछ प्रॉब्लम आरे है बीच में नई कख, गगः ऐसे बोलेंगे तो थोड़ा बत प्रॉब्लम्स आती है तो इन्हें हम क्या कहेंगे अगोश क्या कहेंगे हम अगोश फिर उसके साथ साथ अगोश में आते है शह, शशककर वाला, शशकून वाला, शशड़क वाला और फ़ल वाला ये भी वर्ट अगोश में आते हैं उसके बाद हम पढ़ेंगे सगोश मैंने बताया है थाभी थोड़ी देर पहले गोश और सगोश एक ही चीजे कोश्यन आये तो कन्फ्यूस मत ओना दोनों चीज एक ही है कभी सगोश भी दिया तो यही डेफिनेशन लिखना है और गोश भी दिया तो यही डेफिनेशन लिखना है सभी वर्णों के चोथा तीसरा चोथा और पांचवा वर्ण सभी वर्णों के सौरी यहाँ पर वर्ण नहीं आएगा यहाँ पर वर्ण आएगा सभी वर्गों के तीसरा, चोथा, पांचवा, वण ग, घ, ज, ज, सभी सबोर होते अभी मैंने आपको वर्ग बताये थे थोड़ी देर पहले कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, फवर्ग उसमें जो भी तीसरा, चोथा और पांचवा वर्ण होगा जो भी तीसरा, चोथा और पांचवा वर्ण होगा जैसे कि ग, घ, ज, ज, सभी सभोष होते हैं क्या होते हैं? सभी सभोष होते हैं और उनके साथ साथ ही द, ड, ज, य, र, ल, ग, ह ये भी सभोष में ही आते हैं कहा आते हैं? सभोष में ही आते हैं उसके बाद हम परते हैं श्वास या प्राण की मात्रा इसके भी दो भेद होते हैं कितने होते हैं दो भेद एक होलता है अल्प प्राण और दूसरा होता है महा प्राण पहला क्या होता है अल्प प्राण और दूसरा क्या होता है महा प्राण हम अल्पप्राण को देखते हैं जिन ध्वनी के उच्छारण में स्वाशन की मातरा कम निकलती हो मतलब जिन ध्वनी में उच्छारण में जिन ध्वनी को बोलते समय स्वाशन की मातरा कम निकलती हो मतलब अपना जो स्वाशन से वो कम निकलती हो उसे हम क्या कहते है अल्प प्राण सभी वर्गों के एक तीन वर्ग पाँच तथा ड य र ल व ठीके इन सभी वर्डों को हम कहेंगे अल्प प्राण क्या कहेंगे अल्प प्राण उके उसके बाद हम देखते हैं महा प्राण उच्छारं करते समय स्वाशन की मातरा जहां ज्यादा निकलती हो उस वर्ट को हम कहेंगे महाप्राण क्या कहेंगे महाप्राण सभी वर्वों के दूसरा चोथा पता श-श-श-ः अभी थोड़ी निर्व बताया था स-श-ः-ः इनको बोलने में अपने मुझसे वाज ज़ादा निकलती है थोड़ी सी तो यह कहाएंगे महाब्राण में सभी उसकी पाद next हम दखते हैं अंथस्त व्यंजन क्या दिखते हैं अंथस्त व्यंजन यह हमारा दूसा व्यंजन है कौनसा है दूसा व्यंजन इसकी डेफिनेशन है जिन व्यांजनों का उच्चारन करते समय वायू किसी भी भाग को इसपश नहीं करती हो मतलब एर हवा किसी भी पाट को छूती नहीं हो उसे हम क्या कहते हैं अन्थस्य व्यांजन जैसे यर लव इसे क्या कहते हैं अन्थस्य व्यांजन उसके बाद हम देखेंगे उश्य व्यांजन क्या देखेंगे हम उश्य व्यांजन जीन वर्णों के उच्चारन करते समय वायू तेजगती से निकलती हो मतलब हवा तेजी से निकलती हो उसे हम क्या कहते हैं उश्य व्यांजन अब मैंने बताया था इनको बोलने में और निकलती है अपने मूझ से तो यह क्या हो गए उश्य व्यांजन और नेक्स्ट है सही उप्तवेंज है यह मैंने आपको उसमें नॉक डाउन नहीं करवाया था पर इसमें से भी questions आते है यह important point है एक important तो नहीं बोल सकते पर काम कही है अपने तो इसमें से question आते है जो important रहते है तो हम इसको भी देख लेते हैं दो व्यांजनों के mail से सयुक्त अक्षर बनते हैं मतलब किसी भी दो word को मिलाएंगे तो एक word बनता है क्या बनता है एक word बनता है उसे हम क्या कहते है सयुक्त व्यांजन जैसे कि आधा को और श्र को प्लस करेंगे मतलब मिलाएंगे तो क्या बनेगा अपना श्र और त्र बनाने के लिए तो मतलब आधाता जो यह हलंक लगाए ना इसको बोलेंगे आधाता ठीके और प्लस र को मिलाएंगे तो इसे क्या करेंगे र ठीके और गय के लिए ज प्लस यह मिलाएंगे और श श्रमिक वाला बनाने के लिए श शक्कर वाला और र को प्लस करेंगे मतलब यह जो भी वर्ड लि बिल्कुल मत बुलना हैं, बहुत जरूरी इसमें से question आता है तो अधिकतर ये श्रो में से आता है और ये श्रो में से आता है ठीक है, ये दोनों important है ले थोड़ा ध्यान दे देना अब इसके बाद हम पढ़ेंगे questions हमारे main क्या है? questions, मैंने भी कुछी questions उच्छारण के अधार पर और क्या है? पहला option उसका host, दूसरा option तालव्य, तिसरा option मुग्न बुर्द्न और चोथा option कंठियर अपन अब बोलते हैं, तो अपने मुँँ में से कहां से आवाज निकलती है? host, अ, गले से कहां से निकलती है? गले से तो इसका answer आएगा for, कंठियर ठीक है? इसका answer आएगा for, कंठियर तो दूसरा question है यरलव वेंजेनों को कहते हैं यरलव वेंजेनों को क्या कहते हैं? पहला option है सपर्श वेंजिन दूसरा option है तो इसमें क्या आएगा अन्थस्य वेंजन ठीक है मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ाया है उसके तीशन कोशन अपना हिंदी की जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल स्वास का प्रयोप किया जाए उन वर्णों को कहते हैं क्या कहते हैं फर्स्ट अप्शन है अग्धोश दूसर अप्शन है स्वास तिरसा अप्शन है अल्पप्राण और छोदा अप्शन है महाप्राण फिर से मैं question repeat करूंगी हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारंट आते समय केवल स्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को कहते है option A आईगा इसका क्या अग्षोष क्या कहते है इसको अग्षोष कहते है उसके बाद हिंदी वर्ण माला में उच्म वेंजन किसे कहते है तो क्या आएगा यहाँ पर option A उसके बाद हिंदी वर्ण माला में तो इसमय का option A मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि ये उच्म वेंजन में आते है तो option A है इसका answer उसके बाद आता है फिफ्ट वाला question माप्राइब धोनिया वेंजन वर्ण में किससे संबंदित है पहला पर्स option है पहला दूसरा सेकेंड ओप्षन है दूसरा तिसरा चोथा option है तीसरा option है दूसरा चोथा तीसरा question रिपेट करते हूं माप्राइब धोनिया वेंजन वर्ण में किससे संबंदित है तो इसका answer आएगा option C दूसरा और चोथा उसके बाद question number है निम्द में से अर्थ स्वर कहलाता है option A यह option B है म, option C है र और option B है ल मैं question 3 से रिपेट करती हूं निम्द में से अर्थ स्वर कहलाता है क्या कहलाता है इसका answer आएगा option 1 A option A okay क्या आएगा यह उसके बाद हम अगला question देखते है 7th नमर का question है प्रयत्न के आधार पर किसके आधार पर प्रयत्न के आधार पर लग किस प्रकार की ध्वनी है लग किस प्रकार की ध्वनी है उसके option से पहला option से पार्ष्विक पहला option है पार्ष्विक दूर्षा option हुत्प उध्षिप्ट और इस्ञ option है प्रपित और चोथा option है संगर्षिप तो इसका अंजर क्या आएगा? इसका अंजर पहला आएगा पार्च्षिप ओके? क्या आएगा? पार्च्षिप फिर नेक्स है हमारा आठवे नंबर का नेमने लिखित में से कौन सा शब्ब अमात्रिक है मतलब जिसमें मात्रा नहीं है इनमें से कौन सा शब्द है पहला option है काल खाना दूसा option है अमीताब तिसा option है कल रओ और चोता option है चह चाहना तो इसमें से क्या आएगा तिसरा ओप्शन कल रोक इसमें कुछ भी मात्रा नहीं लगी इसलिए हम थर्ड ओप्शन लेंगे उसके बाद है हमारा question number nine eth वन किसके योख से बना है कुछ सा वन अभी हमने पढ़ा था सायूक तुभेArthur ऋसमें ये option था पहला option है कह प्लस 隻 दूसरा option है कह प्लस च तीश्या option है छो प्लस च और चोथा option है कह प्लस च तो इसमें आएगा option first कल प्लस श ठीक है तो हमारा दस्वा question है हिंदी शब्द पोश में अम व अह किस word के साथ आता है हिंदी शब्द कोश में अम व अह किस word में आता है पहला है ओ, दूसरा है अ तीसरा है अह और चोता है आ तो इसका option आएगा be a हमारा next question है 11 number का जिसमें निम्न में से महाप्राण one है option है थ, फिर है क, फिर व, फिर शब इन में से महाप्राण शब्द कौन सा है तो कौन सा है इन में से महाप्राण शब्द? जिसमे थ, फिर क्या है थ अब 12 नंबर का question है निम्न में लिखित में से दंतव्य वर्ण है निम्न लिखित मेंसे क्या है? दंतव्य वर्ण है option A है यह, option B है च, option C है त ऑर option B है उ धियान से देखना इन तीन ओप्षणों में नीचे हलंते और एक में नहीं है ठीके? तीन ओप्षणों में बीच में हलंते सब में नीचे और एक में नहीं है हलंत का में भ्यान रखना हर जगा और मात्राओं का प्लीज तो इसमें हैं ओप्षण सी त इसका अंसर ओप्षण सी धगा, उच्छारण, इस्थान, कुन सह है? पहला option है हमारा मोर्ग, दुसरा है कंठ, तीसरा है तालू और जोथा है दंध तो इसमें option आएगा B, कंठ, ठीक है? option B आएगा फिर हमारा 14 question है इन में से कुन सा व्येंजन? अल्प प्राणे इन में से कुन सा व्येंजन? अल्प प्राणे पहला है ख, दुसरा है थ, तीसरा है च, और फिर क है तो इसमें से आएगा option A, क्याएगा option A, क्याएगा option A, क्याएगा option A, क्याएगा उसके बाद हमारा next question है 15 number का हिंदी की सपर्श गोश महाप्राण दंति व्येंजन धोनी है हिंदी की स्पर्ष, घोष, माप्रांट, दंति वेंजन ध्वनी है पहला option है भ, दूसरा option है ठ, फिर तिसरा option है ठ, और चोथा option है ठ इन सब में हलंत लगा है, हलंत का ध्यान दीजेगा तो इसमें आएगा option C, ठ, क्या आएगा option C, ठ उसके बाद हमाया कुश्चन है 16 नंबर का, हिंदी की स्पर्ष, घोष, माप्रांट, ओस्ट, व्यंजन, ध्वनी है क्या है, option है a, भ, option b है ठ, option c है ठ, और option d है तो इसमें क्या आएगा, option a, क्या आएगा, option a, भ उसके बाद हमारा पोश्चन है 17 नंबर का, हिंदी की तालव ये ध्वनिया है option a है च, च, ज, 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 उसके बाद हमारा option b है प, प, ब, भ, भ उसके बाद हमारा option c है ठ, ठ, द, ध, उसके बाद हमारा option है d त, ठ, ड, ध, तो हमारा इसका सही answer है option a, च, ज, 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 इसका answer है च, ज, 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 option a तो हमारा question है 18 नंबर का, कोन सी ध्वनी अलप प्राण है option a है ख, option b है ध, option c है ठ, और option d है त, तो इसका answer आएगा option d त, क्या आएगा option d त उसके बाद हमारा question है 19 नंबर का, हिंदी शब्द पोष के अनुसार संतान, सकल, सचल, सक्षम, सब्द का सही क्रम है option a है संतान, सकल, सचल, सक्षम, सब्द का सही क्रम है option b है संतान, सकल, सचल, सक्षम, option b है सकल, संतान, सचल, सक्षम option c है सकल, सचल, संतान, सक्षम, option b है संतान, सकल, सक्षम और सजर तो इसका अंसर आएगा option D option D okay संतान, सकल, सक्षम और सजर तो हमारा question है 20 number का किस शब्द में जिशी स्विकाल नहीं होता मतलब किस शब्द में हम जिशी वर्ट दूस नहीं करते पहला option है क्रपा, दूसा option है क्रशना तिसा option है द्रस्ट्री और चोथा option है रिवाज क्रपा, क्रशना, द्रस्ट्री में तिनों में र का उप्योग आ रहा है समझें, र का और इस रिवाज में मतलब यह र रस्टी वाला रहा है रिवाज और वह क्रशना तो इसमें option दी आएगा फिर हमारा 21 वाला question है किस ध्वनी को अनुस्वार कहा जाता है क्या कहाता है option है स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनिया option B है स्वतंतर रूप से उच्छारिक ध्वनिया option C है स्वर के साथ आने वाली ध्वनिया और option D है इसमें से कोई नहीं option D की जगा कुछ और भी option आ सकता है तो confused में तो होगेगा जब उनी नहीं जो मैंने ही option D है वही देंगे आप लोगों को इसका answer आएगा option A स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनिया क्या है स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनिया पर इसके बाद मारा next question है 22 number का कौन सा वर्ण घोष नहीं है क्या है कौन सा वर्ण घोष नहीं है यहादा मैं आपको बता रहता सभोष और गोष एक ही चीज है इनमें confused मत होएगा सभोष आई या गोष आए दोनों मतलब एक ही होगा ठीक है इसका option से ए र दूसा option है तर तीसा option है स और चोता option है ड कौन सा वर्ण घोष नहीं है तो इसका option आएगा इसका option आएगा बी त उसके बाद हमारा question है 23 नंबर का वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता क्या वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है तो इसका option है ए रंग बी है आकाश सी है जाती और डी है अक्षर तो इसका क्या answer आएगा आकाश क्या आएगा आकाश वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता क्या नहीं होता आकाश व्यांद क्या आकाश उसके बाद हमारा next question है 24 नंबर का इंदी वर्ण माला में व्येंजन की संख्या कितनी होती है 32 या 33 34 या 35 33 होती है कितनी होती है 33 व्येंजन होते है कुल 35 उसला 33 हमारा next question है 25 वाला हिंदी वर्ण माला के स्वरों की कुल संख्या कितनी है तो आएगा option A है 10 option b है 11 option c है 12 और option b है 13 तो इस में आएगा option b 11 एसा question भी आता है भाषा के बहाशा में कुल कितने वर्णों को स्विकार किया जा गया है ऐसा question भी आ सकता है बहाशा में कुल कितने वर्णों को स्विकार किया है तो कितने वर्णों को स्विकार किया गया है सबको पता है, मैंने बताया था 44 वर्णों को और देव नागरिक लिपी के अनुसार कितने वर्ण हैं तक में 52 वर्ण आपको कुछ कोशेंस पूछना है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छी लगी तो प्लिस लाइक सब्सक्राइब और कमेंट्स ज़रू कीज़ेगा थैंक यू